हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग delhi police constable exam 2023 के 30 नवंबर के आल शिफ्ट में पूछे जा सकने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, आपके एग्जाम्स में जितने भी टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं उन सभी टॉपिक्स को कलेक्ट करके ए टू जेड एक एक क्वेश्चन चुन चुन के डाला गया है। तो दोस्तों, एग्जाम देने से पहले एक बार सॉल्व जरूर करें। क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि 30 नवंबर के आल शिफ्ट में आप लोग जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के टॉपिक से अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाईलाइटेड क्वेश्चन है दोस्तों। राइट आंसर होगा इसका केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो मध्य प्रदेश में स्थित है। बिल्कुल आपके ट्रेंड में है दोस्तों, इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बराबर पूछे जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट माई स्टाइल पुस्तक के लेखक कौन है? राइट आंसर होगा Kapil Dev. Cricket my style पुस्तक के लेखक कौन है? कपिल देव। ध्यान रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, हिंदू कैलेंडर का पहला महीना कौन सा होता है? तो चैत्र का होता है। कौन सा? चैत्र का। अगला क्वेश्चन है, हुमायूं नामा किसकी रचना है? तो गुलबदन बेगम की। महत्वपूर्ण पुस्तकों से दोस्तों, चाहे खेल जगत से हो, आपके प्राचीन पुस्तकों से हो, बराबर आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, लाख बख्श के नाम से जाना जाने वाला भारतीय शासक कौन था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक थे। अगला क्वेश्चन है, मंजू भार्गवी किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? तो कुचिपुड़ी से है। कुचिपुड़ी आप लोग जानते ही हैं, आंध्र प्रदेश राज्य का एक शास्त्रीय नृत्य है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, फुटबॉल में गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? राइट आंसर होगा 7.32 मीटर। कितना? 7.32 मीटर। अगला क्वेश्चन है, अशोक के शासनकाल में तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? तो पाटलिपुत्र में हुआ था। ध्यान रखेंगे, बौद्ध धर्म में चार महासंगीतियों का आयोजन किया गया था। क्रम से बात करें तो राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र और कुंडलबंद। किनके शासनकाल में क्रम से बात करें तो अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक और कनिष्क। अगला क्वेश्चन है, ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो ये केरल का है। ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, रविन्द्रनाथ टैगोर को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? 1913 में। मोस्ट इंपोर्टेंट हाईलाइटेड क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट, भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ है? तो बांग्लादेश के साथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटा दिया गया? तो चालीसवां संविधान संशोधन था जो कि 1978 में किया गया था। ध्यान रखेंगे आप लोग, बार बार पूछा भी गया है, रिपीट भी हो सकता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है मूल अधिकार से। अगला क्वेश्चन है, सरहुल किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो झारखंड का है। कहाँ का? सरहुल कहाँ का है? झारखंड का है। अगला क्वेश्चन, शाहनामा नामक प्रसिद्ध पुस्तक के रचनाकार कौन है? फिरदौसी है। कौन है? फिरदौसी। मोस्ट इंपोर्टेंट हाईलाइटेड क्वेश्चन है दोस्तों, इजी सा क्वेश्चन है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, गणगौर लोक नृत्य का संबंध किस राज्य से है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य से है। नेक्स्ट, गिर राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? तो गुजरात में स्थित है। अगला क्वेश्चन, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षा की नियुक्ति किस अनुच्छेद के प्रावधान के अंतर्गत होती है? तो अनुच्छेद 148 है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आर्टिकल से दोस्तों, आर्टिकल से आपके एग्जाम में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन था, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षा की नियुक्ति किस अनुच्छेद के प्रावधान के अंतर्गत होती है? तो अनुच्छेद है। अगला क्वेश्चन, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर निर्मित है? राइट आंसर होगा कृष्णा नदी पर। अगला क्वेश्चन, भारत के राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करने की शक्ति किसे है? तो भारत का निर्वाचन जो आयोग होता है दोस्तों, वो भारत के राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन, ये क्रिकेटिंग लाइफ, ए क्रिकेटिंग लाइफ किसकी पुस्तक है? तो क्रिस्टोफर मार्टिन की है। अगला क्वेश्चन, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सैडल पीक है। ध्यान रखेंगे, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सैडल पीक है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है? तो अनुच्छेद 123 है। मोस्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है? तो अनुच्छेद 123 है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाला सरस्वती का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो भरतनाट्यम से है। अगला क्वेश्चन, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अनाईमुडी है। थोड़ा सा ध्यान देंगे दोस्तों, प्रायद्वीपीय भारत या दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी है। सेकेंड पे बात करें, यानी प्रायद्वीपीय भारत या दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अना दोदा बेट्टा है। कौन सी? दोदा बेट्टा, ध्यान रखेंगे आप लोग। अगला क्वेश्चन, पंबन द्वीप कहाँ पर स्थित है? राइट आंसर होगा मन्नार की खाड़ी में। अगला क्वेश्चन, विंबलडन प्रतियोगिता किस कोर्ट पर खेली जाती है? विंबलडन प्रतियोगिता किस कोर्ट पर खेली जाती है? तो हरी घास के कोर्ट पर। अगला क्वेश्चन है, अल्लाह रखा खां किस वाद्य से संबंधित है? तो ये तबला वादक है। नेक्स्ट, प्रथम विश्व कप क्रिकेट कब आयोजित हुआ था? ये आपके ट्रेंड में दोस्तों इस तरह से आपके क्वेश्चन ज्यादा पूछे जा रहे हैं। राइट आंसर क्या होगा? प्रथम विश्व कप क्रिकेट कब आयोजित हुआ था? 1975 में। अगला क्वेश्चन है, गोपीनाथ का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो कथकली से है। किससे है? कथकली से है। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। दोस्तों इसके अलावा अगर आप लोग SSC GD 2024, UP police constable, Bihar SSC व एसआई, यूपीपीएससी आरओ आरओ के कंपटीटर हैं, एक अच्छी प्रिपरेशन चाहते हैं तो आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES को सब्सक्राइब जरूर करें। अगला क्वेश्चन है, लंदन ओलंपिक 2012 में कुश्ती में सुशील को सुशील कुमार ने कौन सा पदक जीता था? थोड़ा सा यहाँ पे मिस प्रिंट हो गया दोस्तों। लंदन ओलंपिक 2012 में सुशील कुमार ने कौन सा पदक जीता था? तो रजत पदक। अगला क्वेश्चन है, सनी डेज नामक चर्चित पुस्तक किसकी है? तो सुनील गावस्कर की है। किसकी है? सुनील गावस्कर की। अगला क्वेश्चन, अनुच्छेद 360 का संबंध किससे? वित्तीय आपात से है। अनुच्छेद 368 का संबंध किससे है? तो संविधान संशोधन प्रक्रिया से। दोनों ध्यान रखेंगे। और संविधान संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई? दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, मिडनाइट चिल्ड्रन नामक पुस्तक के लेखक कौन है? राइट आंसर होगा सलमान रुश्दी। अगला क्वेश्चन, महान्यायाधीश की नियुक्ति किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? राइट आंसर होगा अनुच्छेद 76। आर्टिकल ध्यान रखेंगे दोस्तों, बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आर्टिकल से ही पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजतरंगिणी पुस्तक के लेखक कौन है? राइट आंसर होगा कल्हण। प्राचीन पुस्तकों से ध्यान रखेंगे दोस्तों, यहाँ से भी आपके एग्जाम में बराबर क्वेश्चंस मिल रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, शुंग वंश का संस्थापक कौन था? राइट आंसर होगा पुष्यमित्र शुंग। शुंग वंश का संस्थापक कौन था? पुष्यमित्र शुंग। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन है दोस्तों, 1942 में किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने, क्वेश्चन पे ध्यान देंगे, 1942 में किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने क्रिप्स मिशन भारत भेजा, भारत भेजा? तो कौन थे? विंस्टन चर्चिल थे। अब थोड़ा सा पलट दीजिए, क्वेश्चन बार बार पूछा था, क्रिप्स मिशन भारत कब आया था? तो 1942 में, दोनों तरफ से ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? राइट आंसर होगा लाला हरदयाल। अगला क्वेश्चन है, विश्व महासागर दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? राइट आंसर होगा 8 जून को। नेक्स्ट, नाट्य शास्त्र के लेखक कौन है? भरत मुनि है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाईलाइटेड क्वेश्चन है दोस्तों, नाट्य शास्त्र के लेखक कौन है? भरत मुनि है। अगला क्वेश्चन, संविधान के किस संशोधन द्वारा मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? तो इकसठवां संविधान संशोधन था जो कि उन्नीस सौ नवासी में किया गया था। ध्यान रखेंगे आप लोग, 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई किस संविधान संशोधन द्वारा? तो इकसठवां संविधान संशोधन था जो कि उन्नीस सौ नवासी में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनु संशोधन द्वारा 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए शिक्षा मौलिक अधिकार बना दिया गया? तो छियासीवां संविधान संशोधन था जो कि 2002 में किया गया था। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, लेकिन रिपीट बराबर हो रहे हैं क्वेश्चन आप लोग देख रहे हैं। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व मधुमेह दिवस की तिथि को मनाया जाता है? राइट आंसर होगा 27 जून को। विश्व मधुमेह दिवस की तिथि को मनाया जाता है 27 जून को। अगला क्वेश्चन है, किस देश के साथ न्यू मूर द्वीप के कारण भारत का विवाद है? तो बांग्लादेश के साथ है। अगला क्वेश्चन, सत्यार्थ प्रकाश नामक किसकी कृति किसकी है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती के। ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण समाज सुधार महत्वपूर्ण समाज सुधारक से भी आपके एग्जाम में बराबर क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती, ध्यान रखेंगे, इन्होंने ही की थी 1875 में बंबई में। रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ सत्तानवे में की थी किसने दोस्तों? स्वामी विवेकानंद ने। उसके बाद दो हो गया, आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती, रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद, ब्रह्म समाज की स्थापना अठारह सौ अट्ठाईस राजा राम मोहन राय, प्रार्थना समाज की स्थापना दोस्तों आत्माराम पांडुरंग, सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले, तत्वबोधिनी सभा की स्थापना देवेंद्र नाथ टैगोर। सारी ध्यान रखेंगे दोस्तों, क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, हीराकुंड बांध किस नदी पर अवस्थित है? राइट आंसर होगा महानदी पर। अगला क्वेश्चन है, सुदीरमन कप किस खेल से संबंधित है? राइट आंसर होगा बैडमिंटन से। आगे चलेंगे हम लोग, सेकंड लास्ट क्वेश्चन देखेंगे इस सीरीज का। क्वेश्चन है दोस्तों, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कब चुने गए? 11 दिसंबर 1946 को। और इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है, संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदेश कौन देता है? तो नीति निर्देशक तत्व, जिसका वर्णन संविधान के अनुच्छेद छत्तीस से इक्यानवे है, जो कि संविधान का भाग 4 है। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न, जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.